Welcome back to Malviya CAD solution. यहाँ पर देखिए हम थर्ड पार्ट क्रिएट करने वाले हैं गैस रेगुलेटर का। ये एक ऑन ऑफ नॉब है जो हमारे रेगुलेटर में फिट होने वाला है। इसके प्रीवियस पार्ट के ट्यूटोरियल आपको उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। और इसका टू डी ड्राइंग भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम टॉप प्लेन सिलेक्ट करेंगे, स्केच, फिर आप, आपको यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ करना है और इसका डायमेंशन हमें 42 mm अप्लाई करना है। अब इस होल को सिलेक्ट करना है और ये फॉर कंस्ट्रक्शन में यूज लेना है हमें। फिर से हम सर्कल ड्रॉ करेंगे, इसकी साइज अप्लाई करेंगे 9.5 mm। अब हमें इस सर्कल को सिलेक्ट करना है, फिर इस सर्कल को सिलेक्ट करना है और टेंजेंट कर देना है। अब यहाँ पर इस पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे, ओरिजिन पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे और इसका रिलेशन वर्टिकल कर देना है। अब हम यहाँ पर सर्कुलर स्केच पैटर्न, यहाँ पे ओरिजिन पॉइंट सिलेक्ट करना है और यहाँ पर इस सर्कल को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे हम सर्कल अप्लाई करेंगे six number, number of pattern six रहेगा और फिर ओके करेंगे। अब यहाँ पर 3 पॉइंट आर्क हम ड्रॉ करेंगे इस तरह से। इस आर्क को सिलेक्ट करना है, सर्कल को सिलेक्ट करना है और टेंजेंट कर देना है। इसी तरह से यहाँ पर इसे भी टेंजेंट कर देना है। अब यहाँ पर इसकी रेडियस 6, यहाँ पे 6 नंबर ऑफ, अ, 6 की रेडियस रहेगी 6 एम एम। अब यहाँ पर इस होल को सिलेक्ट करना है और इस सर्कल को सिलेक्ट करना है, टेंजेंट कर देना है। अब यहाँ पर फिर से हम सर्कुलर स्केच पैटर्न में जाएंगे, सिलेक्ट करना है हमें जो हमें थ्री पॉइंट, थ्री पॉइंट आर्क हमने ड्रॉ किया था उसे सिलेक्ट करना है और नंबर ऑफ पैटर्न 6, फिर ओके कर देना है। अब हम यहाँ पर trim entity power trim activate करेंगे और यहाँ से इसे ट्रिम कर देंगे।
देखिए इस तरह से हमारा स्केच फुल्ली डिफाइन हो गया है। अब सिंपली आपको सरफेस में जाना है और एक्सट्रूडेड सरफेस, यहाँ पर इसकी साइज रहेगी टेन एम एम, बट यहाँ पर देखिए कैप एंड, इसे टिक कर देना है। यहाँ पे रिवर्स साइड में हम अप्लाई करेंगे और फिर ओके कर देंगे। अब यहाँ पे इसे थिकन में इसकी थिकनेस हमें अप्लाई करनी है। तो यहाँ पर देखिए हम इस बॉडी को सिलेक्ट करेंगे। इस बॉडी को सिलेक्ट करने के बाद इसकी थिकनेस रखनी है हमें 1.5 mm और फिर ओके करना है। अब यहाँ पे फिलेट अप्लाई करेंगे। यहाँ पर फिलेट रहेगी 1 mm, फिर ओके करना है। इनसाइड वाली फेस को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर स्केच ड्रॉ करना है आपको सर्कल। इसकी साइज अप्लाई करेंगे 15 mm। फीचर में जाएंगे, एक्सट्रूड बॉस अप्लाई करना है। यहाँ पर इसकी साइज रहेगी 3 mm और फिर ओके करना है। फिर से इस फेस को सिलेक्ट करेंगे, स्केच, और फिर यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ करना है। इसकी साइज रहेगी 10 mm। फीचर में जाना है, एक्सट्रूड बॉस अप्लाई करेंगे 2.5 mm। देखिए इस तरह से आपको स्केच करना है और इस तरह से सारे फीचर्स यूज करने हैं। फिलेट में जाएंगे, फिलेट में 1 mm अप्लाई करेंगे। यहाँ पे इनसाइड वाली एज को आपको सिलेक्ट करना है और फिर ओके करना है। बैक साइड वाली फेस को सिलेक्ट करना है, स्केच, फिर यहाँ पर सर्कल ड्रॉ करना है। सर्कल का डायमीटर रहेगा 12.5 mm। फीचर में जाना है और एक्सट्रूड कट अप्लाई करना है। इसकी साइज रहेगी 2.5 आपको अप्लाई करनी है। 2.5 एक्सट्रूड कट आपको अप्लाई करना है। फिलेट अप्लाई करेंगे 1.5 mm। फिर यहाँ पर इस वाली एज को सिलेक्ट करना है और फिर ओके करना है। यहाँ पर इस फेस को सिलेक्ट करेंगे, स्केच, फिर यहाँ पर देखिए सेंटर रेक्टेंगल आपको ड्रॉ करना है।
इसकी साइज 4.6 mm, 4.6 mm। आप इन दोनों लाइन को इक्वल भी कर सकते हैं। ओके, फीचर में जाना है और एक्सट्रूड कट अप्लाई करना है। यहाँ पे लिखना, यहाँ पे अप टू नेक्स्ट करना है इस तरह से। बट यहाँ पर देखिए ऑफसेट हमें सेट करना है। यहाँ पर ऑफसेट 1 mm रहेगा बैक साइड में और फिर ओके करना है। देखिए इस तरह से स्क्वायर कट यहाँ पे अप्लाई हो गया है। फिर से यहाँ पे फेस को सिलेक्ट करेंगे, स्केच। अब यहाँ पर एक होल अप्लाई करना है तो इसके लिए एक सर्कल ड्रॉ करेंगे, स्केच, और इसकी साइज रहेगी 3.2 mm। फीचर में जाके एक्सट्रूड कट अप्लाई कर देंगे, अप टू नेक्स्ट, और फिर ओके कर देना है। तो देखिए इस तरह से हमारा नॉब यहाँ पर अप्लाई हो गया, क्रिएट हो गया है। फिलेट अप्लाई कर देते हैं अंदर की साइड में 1.5 और यहाँ पर इस एज को सिलेक्ट कर देंगे और फिर ओके। यहाँ पर हम इसकी, इसका अपीयरेंस अप्लाई करेंगे। अपीयरेंस में जाना है आपको, फिर मेटल में जाएंगे। मेटल में जाने के बाद आपको एल्यूमिनियम सिलेक्ट करना है। देखिए यहाँ पर एल्यूमिनियम सैटिन फिनिश एल्यूमिनियम, आप कोई भी मटेरियल अप्लाई कर सकते हैं। और फिर इसका कलर चेंज करेंगे। हम यहाँ पर इसका कलर रेड अप्लाई कर देते हैं। लुक वाइज थोड़ा अच्छा लगना चाहिए, उस हिसाब से हम इसका मटेरियल अप्लाई करेंगे। कास्ट एल्यूमिनियम, फिर कलर इसका अप्लाई करेंगे, रेड कलर अप्लाई कर देते हैं और फिर ओके कर देते हैं। देखिए इस तरह से ये हमारा नॉब क्रिएट हो गया है part3। इसे सेव कर देंगे। यहाँ पर हमारा gas regulator part3 है। तो देखिए इस पार्ट को हमने सेव कर लिया है। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय।